सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Director of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर वन डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। 11 सितंबर 2020 की worksheet है, सोशल साइंस सब्जेक्ट है, class sixth के बच्चों की worksheet है। नेम ऑफ द स्टूडेंट लिख लेना, name of the class teacher लिख लेना। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों worksheet. सौरमंडल में पृथ्वी, ओके, विषय है खगोलीय पिंड। तो देखते हैं हम worksheet में। ये देखिए बच्चों, ये ब्रह्मांड की पिक दिखाई हुई है, ओके, ये ब्रह्मांड की पिक है। तो इसमें लिखा है ब्रह्मांड में सूर्य, चंद्रमा, ग्रहों, सितारों और अन्य निकायों को खगोलीय पिंड कहा जाता है। ओके स्टूडेंट्स, तो खगोलीय पिंड किसे कहा जाता है? जो हमारे ब्रह्मांड में सूरज है, चंद्रमा है, ग्रह हैं, सितारे हैं और अन्य जो निकाय हैं वो सभी खगोलीय पिंड कहलाते हैं। नेक्स्ट देखेंगे खगोलीय पिंड। कुछ खगोलीय पिंड बड़े और गर्म होते हैं, वे गैसों से बने होते हैं, ठीक है। उनका अपना ताप और प्रकाश होता है जिसका वे बड़ी मात्रा में उत्सर्जन करते हैं। उत्सर्जन का मतलब कि वो ताप छोड़ते हैं, प्रकाश और ताप उनके अंदर से निकलता है। इन खगोलीय पिंडों को तारे कहा जाता है। जैसे एग्जाम्पल सूरज भी एक तारा है, ठीक है। और कुछ खगोलीय पिंड कैसे होते हैं? कुछ खगोलीय पिंड का अपना ताप और प्रकाश नहीं होता, ठीक है। वह तारों की रोशनी से जगमगाते हैं, जैसे सूरज एक तारा है तो वो सूर्य की रोशनी से जगमगाते हैं। ऐसे पिंड को ग्रह कहा जाता है जिस पर हम रहते हैं, वह एक ग्रह है। तो बच्चों हम पृथ्वी पर रहते हैं ना, जिस पृथ्वी पर हम रहते हैं तो पृथ्वी एक ग्रह है और सूर्य एक तारा है। दोनों ही खगोलीय पिंड है, लेकिन दोनों में ये अंतर है कि हमारी पृथ्वी का अपना ताप और प्रकाश नहीं होता, वो सूर्य सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होती है और उसके ताप से ही यहाँ पर ताप मिलता है हमें। और जबकि जो दूसरे खगोलीय पिंड हैं जिनकी हमने इधर बात करी इस साइड, उसमें क्या होता है, उनका अपना ताप और प्रकाश होता है, गैसों से बने होते हैं और वो बड़े होते हैं और गर्म होते हैं, ठीक है बच्चों। तो अब आगे देख लेते हैं हम, आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। यहाँ दिया हुआ है बच्चों, तारों के समूह द्वारा बनाए गए विभिन्न पैटर्न को नक्षत्र मंडल कहते हैं। यहाँ पर देखिए एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, ये यहाँ पर ये देखिए one two three four five six seven, ये सेवन स्टार्स को मिलाकर एक पैटर्न बनाया गया है।
ऐसे ही मतलब सात स्टार ये मिले हुए हैं, ये एक ऐसा पैटर्न बनाते हैं, इसे सप्तऋषि बोला जाता है। ओके बच्चों, क्योंकि ये सात तारे हैं, ये हमारे ब्रह्मांड में हमें एक तारों का समूह दिखाई पड़ता है, वो है ये नक्षत्र मंडल बोलते हैं इसे। अच्छा, पृथ्वी की तरह हमारे सौरमंडल में सात अन्य ग्रह हैं, मतलब एक तो पृथ्वी हो गई और सात ग्रह और हैं, तो कुल मिलाकर कितने ग्रह हैं? कुल मिलाकर बच्चों आठ ग्रह हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पिक्चर में दिखाया हुआ भी है, ये तो सू, सूरज हो गया, ठीक है। इसके पास बहुत छोटा सा ये जो है गोल गोल, ये क्या है? ये बुध ग्रह है। फिर उसके बाद ये मंगल, सॉरी ये शुक्र है बच्चों, ये पृथ्वी है, फिर ये मंगल है, फिर उसके बाद ये कौन सा है? मंगल के बाद ये कौन सा है बच्चों? बृहस्पति। फिर ये देखिए जिसके सर्कल है चारों तरफ, ये शनि है, फिर ये यूरेन यूरेनस है और ये नेपच्यून है। तो इस तरह से ये पूरे आठ ग्रह हैं टोटल। सूरज से आ, कितनी कितनी दूरी पर ऐसे ही ये इसी दीर्घ वृत्ताकार पथ में चक्कर लगाते हैं। तो ये worksheet हमारी समझ में आ गई। अब हम क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन है, खगोलीय पिंडों को परिभाषित करें। तो ये बच्चों हम worksheet में से ही लिख देंगे खगोलीय पिंड क्या होते हैं। आप यहाँ से लिख लेना, यहाँ से वन डालकर यहाँ तक ये हो गया वन। खगोलीय पिंड क्या होते हैं? ब्रह्मांड में सूर्य, चंद्रमा, ग्रहों, सितारों और अन्य निकायों को खगोलीय पिंड कहा जाता है। ये इसकी डेफिनेशन हो गई। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर टू देख लेंगे हम। एक ग्रह एक तारे से कैसे अलग होता है, तो वो भी हमने अभी यहाँ समझ लिया, ठीक है। यहाँ से आप ऐसे ही जैसे ये अलग-अलग लिखे हुए हैं ना बच्चों, जैसे ये अलग-अलग ब्रैकेट में लिखे हुए हैं, ऐसे ही आपको लिखने हैं। ये आंसर नंबर टू में आप ये लिख देंगे और ये भी लिख देंगे। आपको सेम ऐसे ही लिखना है अपनी नोटबुक में कि आपको ये दो बॉक्स बनाने हैं ऐसे ही, बीच में यहाँ एक लाइन खींच के इन अलग-अलग कॉलम में लिखना है कि तारे और ग्रह में क्या अंतर होता है। तो आपको ये लिख देना है, ये लिख देना है, ठीक है। तो हमें पता चल जाएगा इससे तारा क्या होता है, ग्रह क्या होता है। अब देख लेते हैं हम question number three. Question number three में हमसे पूछा है नक्षत्र मंडल क्या है। तो नक्षत्र मंडल भी हमने समझा था अभी, वो भी हमारी worksheet में है, तो हम यहाँ से लिख देंगे बच्चों थ्री आंसर, यहाँ से यहाँ तक, ये आंसर नंबर थ्री हो गया हमारा। इसमें हमें पता चल गया कि नक्षत्र मंडल क्या होता है। मैंने आपको बताया था तारों के समूह द्वारा बनाए गए विभिन्न पैटर्न, मतलब तारों के समूह द्वारा बनाई गई अलग-अलग आकृति को हम नक्षत्र मंडल कहते हैं। अब हमसे लास्ट क्वेश्चन पूछा हुआ है, हमारे सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं, ठीक है। तो हमारे सौरमंडल में हम लिख देंगे हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। कौन-कौन से? बुध, जैसे जैसे इनका क्रम है सूरज से, सूरज से जो जितनी पास है वो हमने सबसे पास बुध है तो हमने लिख दिया। फिर उसके बाद शुक्र है, फिर पृथ्वी है, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर यूरेनस, फिर नेपच्यून। तो बच्चों ये आठ ग्रह हैं। तो ये हमारे क्वेश्चन आंसर सॉल्व हो गए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.